जय Bageshwar Dham Sarkar, जय बालाजी सरकार। दोस्तों, आप सभी लोग जानते हैं कि सोमवार से शारदीय नवरात्रि प्रारंभ हो जाएंगे और हमने आपको शारदीय नवरात्रि का एक विशेष उपाय बताया है जो कि नौ नौ फूलों का है। पर दोस्तों, इस उपाय को करने में कई सारे लोगों के मन में बहुत सारे प्रश्न आ रहे हैं, जिन प्रश्नों के हम आपको जवाब इस वीडियो में देने वाले हैं और इस उपाय को बहुत अच्छे से समझाने वाले हैं। दोस्तों, ये उपाय छोटा नहीं है। शारदीय नवरात्रि में आप इस उपाय को करने वाले हैं, निश्चित ही आपको इससे बहुत बड़ा फल मिलेगा। दोस्तों, ये उपाय आपकी सभी समस्याओं के लिए है, भले ही वो छोटी हो चाहे बड़ी हो, धन की समस्या हो, बीमारी की समस्या हो, आप माता रानी का आशीर्वाद पाना चाहते हो, भगवान शिव का आशीर्वाद पाना चाहते हो और हनुमान जी भी जो है भगवान शिव का ही एक रूप है, तो हनुमान जी का भी आशीर्वाद पाना चाहते हो तो भाई इस उपाय को ज़रूर करना, ठीक है। तो सबसे पहली बात तो ये है कि इस उपाय में आपको ज़रूरत पड़ती है फूल की। कौन सा फूल? जो कि शिवलिंग के ऊपर समर्पित होता है। शिवलिंग के ऊपर जो होता है उनमें से आपको कोई एक फूल चुन लेना है और यह उपाय नवरात्रि के प्रारंभ होना है और नवे दिन तक आपको इसे करते जाना है, ठीक है। इसलिए हम आप ये पहले ही दे रहे हैं। तो आपको एक ऐसा फूल चुनना है जो कि शिवलिंग के ऊपर समर्पित और ऐसा फूल जो कि आपको प्रतिदिन ज़्यादा मात्रा में मिल सके, ठीक है। एक सफ़ेद फूल होता है जो कि आपको प्रतिदिन ज़्यादा करें, कमल की बात करें तो ये ज़्यादा मात्रा में नहीं मिल सकते, तो इसलिए हम ऐसा फूल चुनें जो कि हमें प्रतिदिन जो है ज़्यादा मात्रा में मिल सके, जो कि सफ़ेद फूल हमें आराम से मिल सकते हैं। अगर आप कोशिश करेंगे सुबह जो है अपने फूलों की जो है यहाँ पर ढूंढने के लिए निकलेंगे तो आपको ज़रूर मिल जाएंगे, ठीक है। तो देखिए, आपको करना क्या है कि पहले दिन नौ फूल लेकर जाने शिव मंदिर में, साथ में एक घी का दीपक भी लेकर जाना है। अब घी का दीपक जो आप बनाएंगे वो आपको आटे का बनाना है, ठीक है। आटे, सादा आटा लेना है, बस उसको मिलाकर जो है एक दीपक बनाना है, बस एक दीपक। उसमें आपको गोल बाती रखना है, उसमें घी डाल लेना है, ठीक है। घर से जलाकर नहीं ले जाना है, वहीं पर जाकर जलाना है। नौ फूल तैयार कर लिए नवरात्रि के पहले दिन और एक घी का दीपक तैयार कर लिया। शिव मंदिर पहुंचना है। शिव मंदिर पहुंचने के बाद आपको नौ फूल शिवलिंग के ऊपर समर्पित करना है अपने पूरे मन और भाव से, और एक घी का दीपक वहीं भगवान शिव जी के पास में लगा देना है, ठीक है। अब कुछ लोग पूछ रहे हैं कि भाई यहाँ पर हमें शिव जी के ऊपर जल भी चढ़ाना है क्या? देखिए, वो आपकी मर्ज़ी है, आप चाहें तो पहले जल चढ़ा सकते हैं, उसके बाद यह उपाय कर सकते हैं, ठीक है। जल चढ़ाना ना चढ़ाना वो आपकी मर्ज़ी है, कोई दिक्कत नहीं, चढ़ा भी सकते हैं, पर पहले आपको जल चढ़ाना है, चढ़ा रहे हैं, उसके बाद ये उपाय करना है, ठीक है। उसके बाद दूसरे दिन अब आपको क्या करना है, दूसरे दिन आपको यही नौ फूल नौ और बढ़ा दिन लिए हैं, वही फूल आपको कहीं से भी ढूंढना है, खरीद कर लाना है, कैसे भी करना है, वही के वही फूल आपको डबल कर लेना है नौ के, ठीक है। तीसरे दिन आपको क्या करना है, यही जो आपने फूल लिए हैं इसको नौ और बढ़ा देना है। नौ का पहाड़ा जैसा होता है ना, वैसे आपको बढ़ा लेना है। तो नौ नौ करके प्रतिदिन फूल बढ़ाते जाना है। साथ में एक घी का दीपक भी आपको प्रतिदिन लेकर जाना है, आटे का ही, गोलबाती का, और घी आपको उसमें डालकर ले जाना है। वही प्रक्रिया करनी है आपको शिवलिंग के ऊपर ये सारे फूल चढ़ाने हैं जितने आप लेकर जा रहे हैं प्रतिदिन नौ नौ बढ़ाकर, और एक घी का दीपक जलाते जाना है, ठीक है। नौ के पहाड़े के बराबर आपको जो है प्रतिदिन नौ नौ फूल बढ़ाते जाने हैं, जैसे कि पहले दिन नौ फूल, दूसरे दिन अठारह, तीसरे दिन सत्ताईस, और चौथे दिन जो है छत्तीस फूल हो जाएंगे। इसी तरीके से नौ नौ फूल जो है आपको नौ दिनों तक बढ़ाते जाने हैं और नवे दिन आपके होंगे पूरे इक्यासी फूल। तो नवे दिन आपको इक्यासी फूल लेकर जाने हैं, साथ में एक घी का दीपक भी लेकर जाना है, ठीक है। तो इक्यासी फूल सके आपको जो है यहाँ पर घी का दीपक वहाँ पर जला देना है। बस यहाँ पर यह उपाय पूरा हो जाता है। सिर्फ शारदीय नवरात्रि के ये नौ दिनों में आपको यह उपाय करना है। जब पहले दिन आप लोग जो है यह उपाय करने जाएंगे शारदीय नवरात्रि के पहले दिन, मतलब सोमवार के दिन कल के, तो आपको करना क्या है कि जब आप लोग ये फूल समर्पित कर दें, दीपक लगा दें, तो उसके बाद आपको भगवान से अपनी मनोकामना बोलना है। जिस समस्या के लिए, जिस काम के लिए आप ये उपाय कर रहे हैं, अपनी वह काम भगवान शिव से आपको वहीं पर बैठकर बोलना है, ठीक है। तो ये सिर्फ पहले दिन करना है और आखिरी दिन करना है और बीच में आपको कभी कुछ नहीं बोलना है, बस उपाय करते जाना है, कोई दिक्कत नहीं है। और प्रतिदिन आप चाहें तो उपाय को करने से पहले जल भी चढ़ा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, पर ज़रूरी नहीं है ये, ठीक है, वो आप अपने मन से कर सकते हैं। उसके बाद कुछ लोगों ने प्रश्न किया है कि क्या इस उपाय को करने के साथ में व्रत रखना ज़रूरी है। वो भी आपके मन के ऊपर है कि अगर आप चाहें तो व्रत रख भी सकते हैं नवरात्रि का, नहीं चाहें तो बिना व्रत रखे भी इस उपाय को कर सकते हैं, आपको ज़रूर फल मिलेगा। और दोस्तों कई सारे लोगों ने ये भी पूछा कि फूल कौन से चढ़ाएं। दोस्तों फूल कोई से भी चढ़ाओ जो कि शिवलिंग के ऊपर चढ़ते हों, ठीक है। बस एक केतकी का फूल होता है जो कि शिवलिंग पर नहीं चढ़ता है, बस वो मत चढ़ाना। इसके अलावा कोई सा भी फूल ले लो जो कि ज़्यादा मात्रा में आपको मिल जाए, वही फूल आपको लेना है और प्रतिदिन इस जिस क्रिया से हमने आपको इस उपाय करने के लिए बताया वैसे आपको करना है, ठीक है। कुछ लोग कह रहे हैं कि भाई फूल नहीं मिलते हैं, देखो सुबह सुबह आप प्रातःकाल जल्दी जल्दी निकल जाओ, ठीक है, और कहीं से भी ढूंढो, खरीदो, कैसे भी करो, आपको प्रतिदिन जितने हमने फूल बताए हैं नौ के पहाड़े के बराबर, तो आपको जो है उतने उतने फूल प्रतिदिन लेकर एक ही दीप तैयार करके आपको इसे शिव मंदिर में जो है यह उपाय करना है। अब कुछ लोग ये भी कहते हैं कि भाई सुबह अगर हम इस उपाय को ना कर पाएँ तो क्या शाम को कर सकते हैं। कोशिश तो यही कीजिए कि आप इस उपाय को सुबह कर लें, पर अगर नहीं कर पा रहे हैं तो भाई आप शाम को भी इस उपाय कर सकते हैं। पर देखिए अगर आपने पहले दिन इस उपाय को सुबह करना शुरू कर दिया तो आपको पूरे नौ दिनों तक सुबह ही इस उपाय करना है। और अगर पहले दिन आपने इस उपाय को शाम के समय, मतलब थोड़ा शाम के समय प्रदोष काल में किया है, तो भाई आपको पूरे नौ दिनों तक इसे उपाय को प्रदोष काल में ही करना है। बहुत ही विशेष उपाय है, गुरुदेव ने यह उपाय नहीं बताया है, हम आप लोगों के कल्याण के लिए यह उपाय बता रहे हैं। किसी को कोई आपत्ति है तो वो आप हमसे comment करके बोल सकता है। ये उपाय आप लोगों की सिर्फ भलाई के लिए बताए जा रहे हैं। निश्चित ही आपको इससे बहुत बड़ा फल देखने को मिलेगा, आपके जीवन में सुधार आएगा, आपके जीवन में दुख समस्या जितनी भी होंगी वो ज़रूर दूर होंगी। कोई भी आप समस्या आती है अब आप comment करके पूछ सकते हैं। जय Bageshwar Dham Sarkar, जय बालेश्वर सरकार, जय बागेश्वर महादेव। माता रानी आप सभी लोगों पर अपनी कृपा इन शारदीय नवरात्रि में बनाए रखे।